आपको बता दें, नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav लगातार सरकार पर हमलावर नजर आ रहे हैं। यानी कि आपको बता दें, अपने चाचा nitish kumar को भी लेकर के कई सवाल खड़े कर दिए हैं, चाहे वो बिहार में बढ़ रहे अपराध को लेकर के tejashwi yadav लगातार हमलावर नजर आ रहे हैं। यहाँ तक कि हाल ही में आपने सुना होगा पुल गिरने को लेकर के भी tejashwi yadav सरकार पर लगातार हमलावर नजर आ रहे हैं। यहाँ तक कि tejashwi yadav बढ़ते अपराध को लेकर के एनडीए पर जोरदार हमला बोला था। आपको बताते चले, नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav के नौवीं अनुसूची वाले बयान पर बीजेपी हमलावर है। वहीं इस पर बीजेपी नेता ashwini choubey ने tejashwi yadav को आड़े हाथों लिया है। आरक्षण के मुद्दे पर नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav इन दिनों आक्रामक रवैये अपनाए हुए हैं। बीजेपी और जदयू की मंशा को लेकर सवाल खड़ा कर रहे हैं। वहीं उस पर बीजेपी के पूर्व केंद्रीय मंत्री ashwini choubey का जवाब आया है। उन्होंने कहा है, tejashwi yadav को लेकर के कहा है हमला बोलते हुए कि जिन्होंने कक्षा की पढ़ाई नहीं की वे नौवीं अनुसूची की बात करते हैं। अपने पिता से जाकर के पूछिए कि जंगल राज क्या था। यहाँ तक कि लगातार tejashwi yadav मंगल राज की बातें उठाते नजर आ रहे हैं। इसी पर ashwini choubey का कहना है, लाठी पिलाने वाले लोग क्या जाने कि सरकार कैसे चलती है। पंद्रह साल के शासन काल में क्या कुछ इनके पिताजी, इनके माताजी ने किया है वो जनता जानती है, वो सारे लोग तक पता है और सारे लोग जानते हैं। मोदी जी को जानने में इन्हें सात जन्म लगने वाले हैं। ashwini choubey मोदी जी का तारीफ करते हुए कहते हैं कि मोदी जी इस चीज़ को नहीं जान सकते हैं कि जंगल राज होता क्या है। आपको बता दें, वहीं ईडी से डर वाले कांग्रेस नेता राहुल गांधी के बयान पर ashwini choubey ने कहा है कि उन्हें डर क्यों लग रहा है। अगर राहुल गांधी सच्चे हैं, राहुल गांधी अगर सच के रास्ते पे चल रहे तो वो डर क्यों रहे हैं। वे तो कहते हैं मैं किसी से डरने वाला नहीं हूं, लेकिन उनका साफ डर नजर आ रहा है। पहले के काले कारनामे कुछ होंगे तो हो सकता है, इसलिए उन्हें डर लग रहा वो इस तरह की बात करके जनता को भ्रमित करना चाहते हैं। अब जनता अच्छे से जान चुकी है कि बिहार में क्या हुआ है, क्या मिला है, देश में क्या हुआ है, क्या मिला है। इन लोगों के शासनकाल में बिहार कहाँ से कहाँ गया, देश कहाँ से कहाँ गया, सब लोग अब जान चुका है, इसलिए जनता अब भ्रमित होने वाली नहीं है। बता दें कि नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav आरक्षण के मुद्दे पर इन दिनों खूब बयानबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा था, जातीय गणना के आधार पर बढ़ाई गई आरक्षण के सीमा को संविधान की नौवीं अनुसूची में डाला जाए। बिहार और केंद्र सरकार यानी डबल इंजन की सरकार नहीं चाहती कि इसे संविधान की नौवीं अनुसूची में डाला जाए। आरजेडी कोर्ट में इसे लेकर अपना पक्ष रखेगी। उन्होंने आशंका जताते हुए कहा है, हो सकता है nitish kumar ने बाद में नौवीं अनुसूची में डालने का प्रस्ताव वापस ले लिया हो।
इसको लेकर बीजेपी हो या जदयू, कोई कुछ नहीं बोल रहा है। हो सकता है कि नीतीश की केंद्र सरकार नहीं सुन रही है, ना बिहार में उनका कोई सुन रहा है। आपको बता दें, आए दिन लगातार जिस तरीके से बिहार में विशेष राज्य के दर्जे की मांग जोर पकड़ी हुई थी, इस पर भी विपक्ष का कहना है कि नीतीश कुमार को झुनझुन्ना थमा दिया गया है। यानी कि केंद्र सरकार से लगातार नीतीश कुमार ये मांगे रखी थी, ये गुहार लगाई थी, लेकिन केंद्र सरकार बिहार को झुनझुन्ना देती है। यहाँ तक कि आपको बता दें तो चिराग पासवान लगातार केंद्र सरकार की तारीफ करते हुए नजर आ रहे हैं कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा तो नहीं मिल सका, लेकिन हाँ, बिहार को विशेष राज्य का पैकेज मिला है।